विजयादशमी के पावन अवसर पर पीएम मोदी का एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। पीएम मोदी प्रभु श्री राम, माता सीता और भगवान लक्ष्मण की आरती उतारी। विजयादशमी के अवसर पर पीएम मोदी ने अयोध्या राम मंदिर को लेकर भी बड़ा ऐलान कर दिया। दरअसल पीएम मोदी विजयादशमी के अवसर पर द्वारका में आयोजित रामलीला महोत्सव में पहुँचे हुए थे। पीएम मोदी के आगमन को लेकर सैकड़ों की भीड़ उमड़ी हुई थी। द्वारका रामलीला मैदान में रामलीला का आयोजन किया गया और इस रामलीला का मुख्य आकर्षण का केंद्र बने पीएम मोदी। सोशल मीडिया पर अब रामलीला के कई वीडियो वायरल हो रहे हैं। आप वीडियो में देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जब प्रभु श्री राम, माता सीता और भगवान लक्ष्मण की आरती उतारने के लिए कहा गया तो उन्होंने मंच पर सबसे पहले अपने जूते को उतारा, फिर प्रभु श्री राम के तरफ गए और उन्हें तिलक लगाया और उनकी आरती उतारी। आप दृश्य में देख सकते हैं कि प्रभु श्री राम, माता सीता, भगवान लक्ष्मण के साथ महाबली हनुमान भी नजर आ रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी को तिलक लगाया, उनकी आरती उतारी, साथ ही अपने संबोधन में राम मंदिर को लेकर बड़ा ऐलान कर दिया। मंच पर पीएम मोदी का जूता उतारकर प्रभु श्री राम की आरती उतारना द्वारका वासियों को खूब पसंद आया। साथ ही ये दृश्य पीएम मोदी के संस्कार और उनके आस्था को साफ तौर पर बतलाता है। बहरहाल सोशल मीडिया पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अब ये वीडियो काफी वायरल हो रहा है। प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन में अयोध्या मंदिर को लेकर ये कहा कि इस बार का रावण दहन अहम है और अगले बरस हम लोग अयोध्या में प्रभु श्री राम को स्थापित करने जा रहे हैं और वो फिर से अयोध्या वापस लौट रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस वायरल वीडियो पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। TNN world से मैं हर्षवर्धन इस रिपोर्ट के साथ आप तमाम जनता से विदा लेता हूं।